नमस्कार, Digital Bhoomi में मैं पायल आपका स्वागत करती हूं। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने एक पाकिस्तानी आतंकी को गिरफ्तार किया है। ये आतंकी राजधानी को दहलाने की फिराक में था। आतंकी के पास से स्पेशल सेल ने AK-47 और हैंड ग्रेनेड भी बरामद किए हैं। इस आतंकी को पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने भारत पर हमले के लिए तैयार किया था। आतंकी को गिरफ्तार कर इससे पूछताछ की जा रही है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने बताया, सोमवार रात 9:20 पर मोहम्मद अशरफ उर्फ अली नाम के एक पाकिस्तानी शख्स को दिल्ली के लक्ष्मी नगर इलाके से गिरफ्तार किया गया। मोहम्मद अशरफ पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के नरोवल जिले का रहने वाला है। मोहम्मद अशरफ भारतीय नागरिक बनकर रह रहा था। इसके लिए उसने मोहम्मद नूरी नाम से अपना फर्जी नाम भी रख लिया था और फर्जी ID card भी बनवा लिया था। वह दिल्ली के शास्त्री नगर में आराम पार्क इलाके में एक घर में रह रहा था। भारतीय ID card बनाने के लिए उसने फर्जी दस्तावेजों का इस्तेमाल किया था। आपको बता दें कि ये आतंकी दिल्ली में एक बड़े आतंकी हमले को अंजाम देने के लिए आया था। इसे ISI ने हथियार चलाने की ट्रेनिंग दी थी। इसके बाद नेपाल के रास्ते से भारत में दाखिल कराया गया था। स्पेशल सेल ने उसके पास एक हैंडबैग, दो मोबाइल फोन बरामद किए। उसके पास से AK-47 magazine और 60 गोलियां भी बरामद हुई हैं। एक हैंड ग्रेनेड, दो पिस्तौल और 50 कारतूस भी उसकी निशानदेही पर कालिंदी कुंज घाट से बरामद हुए हैं। हथियार इसने कालिंदी कुंज के पास यमुना किनारे बालू के नीचे दबा कर रखे थे। तुर्कमान गेट इलाके से एक भारतीय पासपोर्ट भी उसने बरामद करवाया है। पुलिस का मानना है कि त्योहारों के सीजन में वो किसी बड़े हमले की साजिश रच रहा था। पुलिस टीम उससे पूछताछ कर ये जानने की कोशिश कर रही है कि भारत में कौन कौन से लोग उसकी मदद कर रहे थे, किस तरीके से नेपाल के रास्ते वो भारत पहुंचा और इस तरह पूरी साजिश में कौन कौन उसके मददगार हैं। बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी आतंकी भारत में अलग अलग जगह पर घूम रहा था। उसने जम्मू में रुकने की भी बात बताई है। गिरफ्तारी आतंकी ने जम्मू कश्मीर में कुछ आतंकी घटनाओं को अंजाम देने की बात कबूली है, लेकिन दिल्ली पुलिस उसके दावों को पुख्ता करने की कोशिश में जुटी है। पुलिस का कहना है कि ISI ने उसे इस तरह ट्रेन किया है कि अगर ये पकड़ा जाए तो एजेंसियों को गुमराह कर सके, इसलिए उसके दावों को पुख्ता किया जा रहा है।